Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, एमसीसी ने stray vacancy round के लिए seat मैट्रिक्स जारी कर दिया है। मैं आपको इस वीडियो में category wise, course wise seats बताऊंगा कि कौन से course में कितनी सीट्स वैकेंट हैं, MBBS में कितनी सीटें category वाइज वैकेंट हैं, bds में कितनी सीटें हैं और bsc nursing में टोटल कितनी सीटें हैं category वाइज। इसके साथ ही हम ये भी चर्चा करेंगे कि इनकी कट ऑफ क्या रह सकती है, Deemed University में कितनी सीटें हैं। इसके अलावा एमसीसी ने एक stray vacancy round के रिगार्डिंग नोटिस दिया है, उसके बारे में भी बात करेंगे यहाँ पर। तो सबसे पहले हम चर्चा कर लेते हैं कि टोटल कितनी सीट्स हैं इसमें। तो इसमें जो टोटल सीटें हैं वो 740 सीट्स हैं। 740 सीट्स में MBBS, BDS और bsc nursing तीनों कोर्सेज की मिलाकर के ये 70 seat, 740 सीट्स हैं। अब बात करें हम इसमें course वाइज बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले MBBS की बात करें तो MBBS में 218 सीट्स वैकेंट हैं stray vacancy round के लिए। ये जो आप यहां देख रहे हैं इसमें category wise vacant seat है, ओपन में 79 है, ईडब्ल्यूएस में 19 है, ओबीसी में 55 है, एससी में 47 है, एसटी में 16 है और इस प्रकार से पीडब्ल्यूडी ओपन में 2 है, ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी में कुछ भी नहीं है, ओबीसी पीडब्ल्यूडी में कुछ भी नहीं, यानी कि बाकी पीडब्ल्यूडी किसी भी category में सीट्स नहीं है ओपन को छोड़ करके, ओपन में 2 seat है। तो इस प्रकार से 218 MBBS की सीट्स हैं। bds की बात करें तो 313 सीट्स अभी भी वैकेंट है स्ट्रे वैकेंसी के लिए और bsc nursing की 209 seat है। तो इन सबको मिला के 740 सीट्स हैं। MBBS की बात करें तो इसमें 218 सीट्स ही अभी वैकेंट हैं। इनका सबका जब अमाउंट देखते हैं तो ये 740 काफी बड़ा अमाउंट है, लेकिन MBBS का अगर अकेले का देखते हैं तो 214 सीट्स ही अवेलेबल हैं stray vacancy round के लिए। अब इनकी कट ऑफ क्या रह सकती है, तो ये कट ऑफ मैंने पहले भी प्रेडिक्ट की थी, यही कट ऑफ रहने की पॉसिबिलिटी है। ओपन की 596, ईडब्ल्यूएस की 595, ओबीसी की 596, एससी की 453 और एसटी की 420 कट ऑफ रह सकती है, क्योंकि अभी सीटें 218 ही हैं MBBS की। और ये जो मैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता रहा हूं ये MBBS की कट ऑफ रह सकती है 596 यूआर category की। इसके बाद में अगर हम बात करते हैं Deemed University की, तो Deemed University का जो stray vacancy round होगा वो कंसर्न्ड यूनिवर्सिटी द्वारा ही कंडक्ट करवाया जाएगा, यानी कि Deemed University के लिए stray vacancy round इन वैकेंट सीट्स पर डीम्ड खुद कंडक्ट करवाएगी स्ट्रे वैकेंसी। 986 seat अभी भी वैकेंट है, तो जिन कैंडिडेट्स को डीम्ड में admission लेना है वो कंसर्न्ड यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर विजिट करते रहें। उनका जैसे ही शेड्यूल आता है उसके अकॉर्डिंग वहां पहुंच करके स्ट्रे वैकेंसी में शामिल हो सकते हैं। मैं आपको यहां बता दूं कि किसी किसी डीम्ड में स्टे के लिए अपना यूनिवर्सिटी खुद registration करवाता है, तो आप उनकी वेबसाइट पर विजिट करके देख लें। ये जो सीटें वैकेंट रही हैं हाई fees वाली जो डीम्ड यूनिवर्सिटी हैं उनमें काफी ज्यादा वैकेंट है, जो कम डीम्ड यूनिवर्सिटी कम fees की उनकी सीटें वैकेंट कम हैं। अब हम नोटिस के बारे में बात कर लेते हैं। तो एमसीसी ने इसका शेड्यूल का तो पहले ही नोटिस दे दिया था कि क्या शेड्यूल रहेगा stray vacancy round के लिए, यानी कि 24 और 20, सॉरी 23 को रिजल्ट आ जाएगा, 24 से 28 तक रिपोर्टिंग रहेगी और 28 लास्ट डेट रहेगी MBBS admission की। ये स्टेट के लिए भी लागू है और एमसीसी के लिए भी ये लागू है। पहले ये डेट 21 दिसंबर 22 थी, इसको अभी बढ़ा करके 28 दिसंबर 22 कर दिया है। इस डेट को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि special stray vacancy round MBBS के लिए कंडक्ट होना मुश्किल है, क्योंकि सीटें MBBS के लिए वैसे भी कम आई हैं और ये सीटें stray vacancy round में फिल होने की पूरी पॉसिबिलिटी है, क्योंकि इस बार ब्लॉक होने के चांसेज बहुत ही कम हैं, क्योंकि पहले ही ये एमसीसी द्वारा एक कंसेंट लिया जा रहा है कि आप स्ट्रे में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते। तो जिन स्टूडेंट को पार्टिसिपेट करना है वही इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, नहीं तो उनको सिक्योरिटी मनी का नुकसान हो जाएगा जिनको ऑलरेडी seat मिल रखी है, जो पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते हैं तो वो इसमें ऑप्ट आउट कर देंगे। अब जो इसकी लास्ट डेट रहेगी वो 28 दिसंबर 22 रहेगी। इसके बाद में एमसीसी का bds और bsc nursing के लिए mop up टू कंडक्ट करवाया जाएगा, यानी हर बार की तरह stray vacancy round तक MBBS, BDS, bsc nursing का जो अलॉटमेंट होता है, इसके बाद एक bds और bsc nursing के लिए अलग से mop up टू होता है। mop up टू के लिए अलग से शेड्यूल दिया जाएगा एमसीसी का, वो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप भी एमसीसी की वेबसाइट पर विजिट करते रहें। तो ये seat मैट्रिक्स और पब्लिक नोटिस के बारे में जानकारी थी एमसीसी के बारे में। मैंने आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ भी बता दी है, तो आप इस हिसाब से तैयारी कर सकते हैं। और इसमें जो stray vacancy round होना है वो mop up की चॉइस के ऊपर ही होना है। चॉइस ऑलरेडी फिल हो चुकी हैं, पहले ही mop up की जो चॉइसें हुई थी उसी के ऊपर ये राउंड कंडक्ट होगा। तो ये जानकारी थी stray vacancy round के बारे में। नई अपडेट नई जानकारी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।